बिहार में कानून का राज चल रहा है, इसमें कहीं संदेह नहीं है। रहा बात मुकेश सहनी जी के पिताजी की घटना से हम सारे लोग चिंता में हैं और संवेदना भी है। जो भी घटना का अंजाम दिया है, चाहे वो कितना हो दूर भाग जाए, प्रशासन उठा के लाएगी, उस पर उचित कार्रवाई करेगी।
लेकिन जो आपके विपक्ष में बैठे हुए हैं बिहार में, वो कह रहे हैं कि अगर तुलना किया जाए जो लालू जी का शासन था, RJD का शासन था, और रिपोर्ट निकाली जाए नेशनल क्राइम रिकॉर्ड की, तो पता लग जाएगा कि हकीकत क्या है।
देखिए, सच्चाई यही है कि 90 से लेके 2005 तक बस के बस लोग उठा लिए जाते थे। शाम चार बजे के बाद कोई बच्चा पढ़ने नहीं जाता था, या कोई किसान हो, बिजनेसमैन हो, चौक चौराहा पे नजर नहीं आते थे। अपने आप को सुरक्षित महसूस करने के लिए अपने मकान तक पहुंच जाते थे, घर तक पहुंच जाते थे। तो उस समय में अभी वर्तमान में बहुत अंतर है। और कानून उस समय हाथ पे हाथ रख के रहता था, मजबूर होता था। लेकिन कानून आज चाहे कितना हो बड़ा कोई हो, कानून उसको उसके गिरवान तक जाती है, उस पर उचित कार्रवाई करती है। बिहार में कानून का राज चल रहा है, इसमें कहीं संदेह नहीं है। रहा बात मुकेश सहनी जी के पिताजी की घटना से हम सारे लोग चिंता में हैं और संवेदना भी है। जो भी घटना का अंजाम दिया है, चाहे वो कितना हो दूर भाग जाए, प्रशासन उठा के लाएगी, उस पर उचित कार्रवाई करेगी।
लेकिन जो आपके विपक्ष में बैठे हुए हैं बिहार में, वो कह रहे हैं कि अगर तुलना किया जाए जो लालू जी का शासन था, RJD का शासन था, और रिपोर्ट निकाली जाए नेशनल क्राइम रिकॉर्ड की, तो पता लग जाएगा कि हकीकत क्या है।
देखिए, सच्चाई यही है कि 90 से लेके 2005 तक बस के बस लोग उठा लिए जाते थे। शाम चार बजे के बाद कोई बच्चा पढ़ने नहीं जाता था, या कोई किसान हो, बिजनेसमैन हो, चौक चौराहा पे नजर नहीं आते थे। अपने आप को सुरक्षित महसूस करने के लिए अपने मकान तक पहुंच जाते थे, घर तक पहुंच जाते थे। तो उस समय में अभी वर्तमान में बहुत अंतर है। और कानून उस समय हाथ पे हाथ रख के रहता था, मजबूर होता था। लेकिन कानून आज चाहे कितना हो बड़ा कोई हो, कानून उसको उसके गिरवान तक जाती है, उस पर उचित कार्रवाई करती है। बिहार में कानून का राज चल रहा है, इसमें कहीं संदेह नहीं है। रहा बात मुकेश सहनी जी के पिताजी की घटना से हम सारे लोग चिंता में हैं और संवेदना भी है। जो भी घटना का अंजाम दिया है, चाहे वो कितना हो दूर भाग जाए, प्रशासन उठा के लाएगी, उस पर उचित कार्रवाई करेगी।
लेकिन जो आपके विपक्ष में बैठे हुए हैं बिहार में, वो कह रहे हैं कि अगर तुलना किया जाए जो लालू जी का शासन था, RJD का शासन था, और रिपोर्ट निकाली जाए नेशनल क्राइम रिकॉर्ड की, तो पता लग जाएगा कि हकीकत क्या है।
देखिए, सच्चाई यही है कि 90 से लेके 2005 तक बस के बस लोग उठा लिए जाते थे। शाम चार बजे के बाद कोई बच्चा पढ़ने नहीं जाता था, या कोई किसान हो, बिजनेसमैन हो, चौक चौराहा पे नजर नहीं आते थे। अपने आप को सुरक्षित महसूस करने के लिए अपने मकान तक पहुंच जाते थे, घर तक पहुंच जाते थे। तो उस समय में अभी वर्तमान में बहुत अंतर है। और कानून उस समय हाथ पे हाथ रख के रहता था, मजबूर होता था। लेकिन कानून आज चाहे कितना हो बड़ा कोई हो, कानून उसको उसके गिरवान तक जाती है, उस पर उचित कार्रवाई करती है।